नमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल लग दुरुगा जोतिस में आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं। बिल्ली के ऐसे दस सुभ असुभ संकेत जिसे चान कर आप हैराण हो जाओंगे। सब्सक्राइब कर लिए साथ इसाथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुशती रहे। और आप ऐसे रोशक रोशक जानकारिया सबसे पहले प्राप्ट कर सके। तो चलो मुत्रो देर ना करते हुए बिल्ली से रिलेटर दस ऐसे प्रश्णुत्तर को हम जानते हैं जिसे जानकर हम अपनी दुबिधा को अपनी परिसाली को दूर कर सकते हैं। पहला प्रसण है कि हमें बिल्ली पालना चाहिए कि नहीं? और क्यूं नहीं पालना चाहिए? हिंदू सलातन धर्म की अजुसार अगर हम बात करे तो काली बिल्ली जंगली बिल्ली और गाव की बिल्लिया जो इधर उदर घूंती रहती है इन बिल्लियों को बिल्कुन नहीं पालना चाहिए बिल्लिया किसी भी प्रकार की हो उन्हें पालना नहीं चाहिए क्योंकि इन सबके कर्म एक जैसे ही होते है इसका में कारण है कि बिल्ली जहां भी रहती है वहाँ पर सबसे ज़्यादा नेगेटिव उर्जा रहती है जैसे भूत, प्रेट, काला जादू, काला साया अपने आप वहाँ पर होने लगता है इसका मेंड कारण है बिल्ली राहू की सवारी है और बिल्ली जहाती रहती है राहू के गड़ वहाँ पर हमेशा रहते है राहू के गड़ जैसे भूत, प्रेट, चुरेट, जिन ये सब गंदी उर्जा वाले सैतान हमेशा उस जगह पर रहते है और अपनी लेगेटिव उर्जा को पहलाते रहते है जिसके कारण उस घर का माहूल खराब होने लगता है इसका एक कारण आओर भी मैं आपको बता देना चाहूँगा कि बिल्ली गंदा चीज खाती है बिल्ली चुमा खाती है और गंदी रहती है ये जहाँ भी रहती है उस अस्थान को गंदी कर देती है मल मुत्य को त्यांगती है इसमें उस अथान पर देवी देवकाओं का वास बंद हो जाता है और निगेटिव उर्जा को रहने का अथान मिल जाता है जिसके कारण बिल्ली बिल्कुल नहीं पालना जा नमबर दो बिल्ली का घर में आना सुब होता है या सुब बिल्ली का घर में आना एक दम असुब माना गया है हमारे हिंदू सनातर धर्म में अगर बिल्ली आपके घर में बार बार आ रही है तो इसका अर्थ ये माना गया है कि कोई ना कोई समस्या कोई ना कोई परेशानी आपके घर में आ सकती है तो बिल्ली का घर में आना एकदम असुभ है क्योंकि ये बिल्ली जब घर में आपके आएगी तो मान के चलिए उस घर में ये नेगेटिव उर्जा को फैलाएगी असुदता फैलाएगी देवी देवताओं का वास खतम करेगी तो इसलिए बिल्ली को घर में बार- वारापके घर में आएगी तो कोई नकोई समस्या उत्पन होना सुरू हो जाएगा, घर में परिशानी उत्पन होना सुरू होगा, बीमार होने लगेगे रोग और आपके जो काम बने हो दिरे-दिरे बिगरने लगेगे, इतनEt बिल्ली को घर में बिल्कुल नहीं आने देना चाहिए यह आसुब है आसुब लच्छण है नमबर तीन काली बिल्ली का घर में आना काली बिल्ली एकदम काली बिल्ली हो और आपके घर में आ जाए तो समझ जाओ कि आपके घर में कोई बड़ी मुसीबत आने वाली है सावधान हो जाए क्योंकि काली बिल्ली सिधा सिधा र आहू की सवारी माली गई है और यह जहां भी दिखाई देती हैं जहां भी जाती है कोई ना कोई ब्रातांडों उपद्रों वहाँ पर अवस्य होता है तो बिलकुल ही काली बिल्ली को घर में नहीं आने देना चाहिए इसका एक कारण और भी है कई ऐसे आलोकिक सक्तिया है जो बुरी सक्तिया है वो काली बिल्ली का रूप धारण करके आपके घर में प्रवेश कर जाती है और फिर वो तांडों मचाती है सावधान है अगर काली बिल्ली आपके घर में आय तो तुरंत उसे रोके और मार के बगा दे नंबर चार बिल्ली का रास्ता काटना बिल्ली का दे या रस्ता काट दे तो रस्ता इस बात के और इसारा करता है कि उस रास्ते के पास चलने वाला व्यक्ति कोई न कोई परेशानी में आवस्चि फसेगा उसे सावधान हो जाना चाहिए क्योंकि बिल्ली जबनी रास्ता काती है तब वो समझ लीजिए कि राहू के तरफ से को आई न कोई आपको संकेत दिया जा रहा है कि आपको आपका काम भी गरने वाला है आपको कोई परेशानी आने वाली है या हो सकता है आपके साथ कोई धुरगणना घट जाए आईसे में आप यात्ता अर्थगित करें और वहां पर जाना छोड़ दे या न जाए उस दिन उ मारे काम को बिगानने के लिए हमें परिशान करने के लिए ऐसी सिती में उदिन याता कैंसिल अवस्य कर दे नंबर पाँच बिल्ली का घर में टटी करना एक अच्छी बात नहीं है यह बहुत ही असुब संकेत है यह संकेत इस बात की और इशारा करता है कि आपके घर में कोई कोई बड़ी परेशानी आने वाली है आपके घर में कोई बड़ी समस्या आने वाली है सावधान हो जाए बिल्ली आशा करके लिगेट्व उर्जा को आपके घर में बढ़ाने का काम करती है आप सावधान रहें तुरंट उसकी टट्टी को साप कर दे और घर में सुगंदी वस्तु को फेलाए और देवी देताओं का वाहन करें पूजा करें जिससे आपकी रच्छा होगी और निगेटिव उर्जा बाहर भागेगी पिल्ली का भोजन बहुत गंदा होता है चुवा खाते हैं किले मकोडे खाते हैं गंदी वस्तु ये खाते हैं आइसे में उनका घर म का घंदी सक्तियों को आकरशित करता है क्या आइसे काला जादू खुध-परेथ- ब्लेट मैजिक बढ़ाने वाली सक्तियों को आकरशित करता है तो आप उन्हें तुरन शाप करें और वहां पर पवितर्वुस्तूं का छिढ काउँ करें जैसे गंगा जल अतर अगर बत्ती लगा देना धूप लगा देना और अपने मंदिर का भभूती फेक देना इसे लेगेटिव उर्जा तुरंत हट जाएगी और आपको उस परेशानी से बचाओ मिल जाएगा नमबर छे सपने में काली बिल्ली देखना आपको बता दू अगर आपके सपने में काली बिल्ली दिखाई देती है तो आपको सावधान होने की जरूत है काली बिल्ली राहू की सवारी है और यह लिगे की उर्जा को लेके आती है अगर आपके सपने में काली बिल्ली आपको कुछ न कुछ परिशानी का सामना करना पर सकता है, सारीरिक कष्ट का सामना करना पर सकता है, हो सकता है, कोई आपको बड़ी बीमारी भी लग जाए और घर में उपद्रों भी शुरू हो सकते है, काली बिली का सपने में दिखाई देना, आपको किसी न किसी परिशानी आने का संकेत देता है तो यह सपन जोति साहत्र के अनुसार अब सुभ माना गया है साधान है ऐसे सपना आने पर भगवान स्यू की प्रात्रा करे उन्हें जल चढ़ाए उनसे अपने रच्छा की कामना करे नमबर साथ बिल्ली का घर में दूद पिना बिल्ली का घर में दूद पिना ये भी सुभ नहीं माना गया है ऐसा कहा जाता है हिंदू सलातन धर में कि अगर बिल्ली घर में दूद पी गई तो मान के चलिए कि आपके घर में एक बड़ा अफसकुन हो गया है आपके घर में धन की परेषानी सुरू हो सकती है आपकी घर में छोटी मोटी समस्या सुरू हो सकती है तो बिल्ली का घर में दूद पीना सुब्र नहीं माला गया है कई गुजुर्ण ऐसा कहतے تھे कि जो डायेन होती थी वो बिल्ली का रूप धारण करके और घर में जाकर जिस घर में जाकर दूद पी लियती थी उस घर में हमेशा के लिए फिर उसके घर का दूद गायब होने लगता था, दूद की मलाई गायब हो जाती थी उसको बिला गए तो डायन लोग बिल्ली का रूप धारण करके एक बार आपके घर में अगर दूद पीने में सच्छम हो जाती है तो आपके घर का वो सुक चैन हराम कर देती है ऐसा हमारे हिंदू सनातर धर्ब के पूर्बुजो का कहना है साथान रहे बिल्ली को किसी भी कीमत पर अपने घर में ना आने दे बिल्ली का घर में आकर बच्चा देना बिल्ली का घर में आकर बच्चा देना यह एक बहुत सुब है सुब माना गया हिंदू सनातर धर में जिस घर में बिल्ली आकर सोयम बच्चा देती है अपने बच्चों को रखती है पैदा करती है वो घर में धन्य धान की जो कमी रहती है वो धीरे धीरे पूर्ड होने लगती है और परेशानी धन से रेटर दूर होने लगती है और घर में आपसकुन घटनाई जो घटी है वो दीरे दीरे बंद हो जाती है और घर में सुक सांती आना सुरू हो जाता है तो बिल्ली का घर में बच्चा देना बहुत ही सुरू माना गया है अगर आईसा आपके घर में होता है तो आप लकी इंसान हो अच्छे आपके कर्म होने वाले हैं अच्छे दिन सुरू होने वाले है नमबर नव, बिल्ली का रोना, बिल्ली का रोना हिंदू सनातन धर्म में बहुत दूरा माना गया है, हिंदू सनातन धर्म का मानो, तो बिल्ली अगर रो रही है, रात के रो रही है, तो इसका मतलब है कि आपके इद्दिगेर्द, आपके घर में कोई ने कोई समस्या, कोई न बिल्ली का रोना सुब नहीं माला गया है अगर बिल्ली किसी भी गाउं में कहीं भी किसी भी जगा पर किसी के घर के अंदर रोती है तो समझ जाओ कोई बड़ी समस्या का आना तैह है सावधान हो जाएं दिल्ली ऐसे बिल्कुल नहीं रोती है दिल्ली ऐसा जीव है जिसे भबिस में घटने वाली घटना दिखाई देती है और साथ ही साथ उनको लेगेटिव उजा जो भी कुछ भूत प्रेत काला जादू से लेटट यम के दूत ये सब उन्हें इस पस्ट दि साथ है कि सावधान हो जाओ तुम्हारे उपर आप बड़ी घटना घटने वाली है ये समस्या आने वाली है उसकी तरफ से ये संकेत हमें दिया जाता है तो आपको साथान हो जाना है आपको समझ जाना है कि अगर बिल्ली लो रही है तो कुछ न कुछ घटना खड़ाब तिम उत्तर सफेद बिल्ली का देखना सफेद बिल्ली का घर में आना सफेद बिल्ली का घर में आना बहुत ही सुह माना गया है अगर दिखाई भी देती है तो सुह माना गया है सफेद बिल्ली घर में बिल्कुल नहीं आना चाहिए लेकिन कभी आ गई तो उसे सुह माना गया और इसे पालना तो बिल्कुल नहीं चाहिए पालने की बात में यहाँ पर बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ, इकात बार सफेद मिली आज आई या दिखाई दे तो उससे सुर बाला गया है और ऐसा माला जाता है कि आप की परिसानी ख़त में होने वाली है, ऐसा संकेत मिलता है, तो आईसे आउर बहुत सारी वीडियो पाने के लिए आप हमारे चानल को सब्क्राइब करते रहें और आपकी कोई भी प्रश्णों हो आरे कोमेंट बोक्स में जाकर अवस्य लिखें और बताएं हम आपके सभी प्रश्णों के उत्तर वीडियो के माधन से देने की कोशिश करेंगे तब तक कि लेते हैं इस वीडियो से विदा जाए मातादी जाए स्रीकृष्णू